The Merchant of Venice act two scene one. दूसरे एक्ट का पहला जो सीन है वो बेलमोंट का है, Portia के घर का एक कमरा। शहनाइयाँ बजती हैं और मोरक्को के राजकुमार, जो कि एक काले रंग की चमड़ी वाले हैं, अफ्रीकी हैं और उन्होंने सफ़ेद कपड़े पहने हुए हैं और वो अपने तीन या चार अनुयायियों के साथ प्रवेश करते हैं। और दूसरी तरफ Portia और नेरिसा और उनके अपने परिचारकों के साथ प्रवेश करती हैं। मोरक्को, मेरी त्वचा के रंग के कारण मुझे नापसंद मत करो, छाया के रंग की त्वचा जो अफ्रीका में जलती धूप से उत्पन्न होती है। मेरे पास उत्तर में पैदा हुए सबसे सुंदर व्यक्ति को लाओ, जहां सूरज की रोशनी बामुश्किल बर्फ को पिघलाती है, और चलो उसे और मुझे दोनों को काट दो, ताकि आप देख सकें कि किसका खून सबसे लाल है, उसका या मेरा। मैं तुमसे कह रहा हूं मैडम, मेरे इस रूप ने बहादुर पुरुषों को भयभीत कर दिया है। मेरे प्यार की मैं कसम खाता हूं कि मेरी भूमि की सबसे अच्छी माने जाने वाली भी मुझसे प्यार करती हैं। मैं अपनी सांवली चमड़ी के रंग को किसी और चीज से नहीं बदलूंगा, मेरी प्यारी रानी, सिवाय इसके कि मैं आपका ध्यान आकर्षित कर सकूं। Portia, अपने पति को चुनने के मामले में मैं ही केवल ऐसी कुंवारी नहीं हूं जो सुंदर रूप से अधिक प्रभावित होती हूं, और इसके अलावा मेरी नियति एक लॉटरी द्वारा तय की जानी है, इसलिए मैं अपने लिए चुनाव भी नहीं कर सकती। लेकिन अगर मेरे पिता ने मुझसे वह अधिकार नहीं छीना होता जैसा मैंने आपको बताया, तो आप मेरी आंखों में एक अच्छे संभावित पति होंगे, प्रसिद्ध राजकुमार जो मैंने अब तक देखे हैं। मोरक्को, इस तारीफ के लिए धन्यवाद। इसलिए मैं आपसे विनती करता हूं कि मुझे कास्किट्स तक ले चलो ताकि मैं अपनी किस्मत आजमा सकूं। जिस तलवार से मैंने पर्शियन के नेता और एक पर्शियन राजकुमार को मार डाला और जिसके साथ मैंने सुल्तान सोलेमन के खिलाफ तीन युद्ध जीते, मैं कसम खाता हूं कि मैं दुनिया में सबसे कठोर आंखों को देखकर उनको हरा सकता हूं। पृथ्वी पर सबसे साहसी व्यक्ति बनूंगा। एक दूध पिलाती मां भालू से भालू के शावकों को चुरा सकता हूं और यहां तक कि अपने शिकार पर दहाड़ते हुए एक शेर का मजाक उड़ा सकता हूं, सब कुछ तुम्हें जीतने के लिए। लेकिन अफसोस, यदि हरक्यूलिस और उसका नौकर लाइकस को बेहतर आदमी का फैसला करने के लिए पासा का खेल खेलना होता तो कमजोर आदमी किस्मत से जीत सकता था।
तो मान हरक्यूलिस अपने ही नौकर द्वारा हराया जा सकता है और इसलिए मैं अंधे भाग्य के कारण आपको एक कम योग्य व्यक्ति के लिए खो सकता हूँ। अगर ऐसा हुआ तो मैं दुख से मर जाऊँगा। Portia, आपको अपना भाग्य अवश्य आजमाना चाहिए। या तो इसे बिल्कुल भी प्रयास न करें या एक कास्केट चुनने से पहले वादा करें कि यदि आप गलत चुनते हैं तो आप फिर कभी किसी महिला से शादी के बारे में बात नहीं करेंगे। आप इस बारे में पहले विचार कर लें। मोरक्को, और मैं किसी महिला से शादी या शादी की बात नहीं करूँगा। चलो मुझे कास्केट्स के पास ले चलो ताकि मैं अपना भाग्य आजमा सकूँ। Portia, पहले मंदिर के लिए आगे बढ़ते हैं। रात के खाने के बाद आप अपनी किस्मत आजमा सकते हैं। मोरक्को, क्या मेरा सौभाग्य हो सकता है फिर? मैं या तो धन्य हो जाऊँगा या शापित। शहनाइयाँ बजाते हैं। मोरक्को के राजकुमार, Portia, नेरिसा और उनके परिचारक बाहर निकलते हैं। शुक्रिया।